देश भर के अलग अलग हिस्सों में उन स्टूडेंट्स को धक्का लगा है इस रिजल्ट से जो नीट का एग्जाम देने की तैयारी कर रहे थे, और उन पेरेंट्स के लिए भी बड़ा झटका जो बड़े उम्मीदें पाले हुए थे कि उनका बच्चा नीट का एग्जाम देगा, क्लियर करेगा, भविष्य में डॉक्टर बनेगा, मेडिकल लाइन में जाएगा।
देखिए, मैं आपको एक छोटी सी बात बताना चाहूँगा। अगर आप देखें तो कल के नतीजों की बात करते हैं, नीट के एग्ज़ाम के बाद कल जम्मू कश्मीर बोर्ड के एग्ज़ाम के नतीजे हैं ट्वेल्थ के, उसमें साउथ कश्मीर की एक बच्ची है, उसके जो नंबर आने थे वो कम आए और वो हार्ट अटैक से उसकी मृत्यु हो गई। मैं बताना ये चाह रहा हूँ कि देखिए, जब बच्चों को शौक या जो मेहनत करता है उसको जब शौक लगता है तो उसके साथ क्या हो सकता है, इस चीज़ का हम अंदाज़ा शायद नहीं लगा सकते। और वो लोग तो बिल्कुल नहीं जो पैसों के बलबूते पर एग्ज़ाम ले लेते हैं, पेपर लीक करवाते हैं और उसके बाद पैसा कमाते हैं, और जो बच्चे शायद इस चीज़ के लिए सक्षम नहीं होते इसे क्लियर करने के लिए, वो पास हो जाते हैं। बच्चों से जानते हैं कि आखिरकार वो क्या चाहते हैं, क्योंकि देश भर में आवाज़ उठ रही है कि नीट का एग्जाम वापस होना चाहिए। आपको क्या लगता है, आ, क्या होना चाहिए?
एक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम बैठनी चाहिए जो पूरे मतलब इस केस को अच्छे से इन्वेस्टिगेट करे और ये पेपर वापस से होना चाहिए।
क्या लगता है, आप भी सब यही समझते हैं?
यस सर, हम यही चाहते हैं कि दोबारा से बच्चों का एग्ज़ाम कंडक्ट होना चाहिए और ऑल्सो एक इन्वेस्टिगेशन भी होनी चाहिए कि इस तरीके से पेपर लीक हुए हैं या फिर बच्चों को एग्ज़ाम में जो बोल रहे हैं कि ग्रेस मार्क दिया है जिसके बारे में पहले से कभी भी उन्होंने नोटिफाई नहीं किया था, तो इस चीज़ की इन्वेस्टिगेशन तो ज़रूर होनी चाहिए ताकि बच्चों को भी पता चले। अगर इस तरीके के बच्चे कंट्री को सर्व करेंगे तो फिर हमारी कंट्री का जो फ्यूचर है वो थोड़ा सा नेगेटिव वाली साइड है।
तो क्या लगता है ये कितना खतरनाक है बच्चों के लिए?
सर खतरनाक तो है ही, अगर पेपर लीक कर रहे हैं तो फ्यूचर तो बच्चों का ख़राब ही होगा और कंट्री की तो जैसे ग्रोथ तो होगी नहीं। तो मतलब गवर्नमेंट अभी जैसे हमारे नरेंद्र मोदी जी हैं, तो अगर उनकी हमारी सरकार है तो ऐसा तो होना नहीं चाहिए।
ये ये बड़ा जरूरी है इस चीज को फिक्स करना कि कौन लोग ऐसे हैं, इनको आइडेंटिफाई किया जाए, कार्रवाई।
जी बिल्कुल, ऐसा इसलिए करना चाहिए क्योंकि अगर ऐसे हमारी कंट्री की रेपुटेशन पे भी बात जाती है, अगर कोई और आउटसाइडर आकर देखेगा कि इंडिया में ये स्कैम्स वगैरह चल रहे हैं, और फिर अगर नीट का एग्ज़ाम लिया जाए, अब अब जो बच्चे पास करके डॉक्टर बनेंगे वो क्या डॉक्टर बनेंगे, मतलब कि क्या सर्व करेंगे,
वो क्या सर्व करेंगे। आपको भी इस चीज़ की चिंता है?
यस सर, मुझे भी इस चीज़ की चिंता है कि जो लोग पैसे कमाकर अपना अपना रिज़ल्ट निकलवा रहे हैं वो आगे जाके हमारे फ्यूचर को भी ख़राब करेंगे और साथ में साथ ही में डॉक्टर डॉक्टर की भी उनके पास एक प्रॉपर डिग्री नहीं होगी।
ये बिल्कुल इन्होंने जैसे इन्होंने कहा कि ये बड़ा ज़रूरी हो जाता है कि आप कार्रवाई ऐसे लोगों पे करें, क्योंकि इससे ना सिर्फ बच्चों का भविष्य खराब हो रहा है, देश की इमेज भी खराब हो रही है। जब दुनिया भर के देश देखेंगे कि वहाँ जो डॉक्टर बनते हैं वो।
एग्जाम पेपर लीक होने के बाद या तमाम चीज़ों के साथ, स्कैम के साथ जो है वो कभी भी क्वालिफाई कर सकते हैं, तो यकीनन देश की इमेज का भाई पर भी बड़ा धब्बा लगता है। ऐसे में सरकार को चाहिए कि इसकी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन हो और ऐसे लोगों को आइडेंटिफाई किया जाए कि आखिरकार कौन लोग हैं जो इस तरह की चीज़ें कर रहे हैं, क्योंकि ये पहला वाकया नहीं है पेपर लीक होने का या इस तरह से होने का।
हम्म।
इससे पहले जम्मू कश्मीर की अगर बात करें, सब इंस्पेक्टर के एग्जाम हुए थे, उनको रद्द करना पड़ा था।
हाँ।
इसी तरह से देश में कई ऐसे एग्जाम हुए हैं।
हम्म। एग्जाम रद्द होना, एग्जाम के रिजल्ट में धांधली होना, पेपर लीक का मामला सामने आना, युवा अलग-अलग तरीके से चुनौतियों का सामना कर रहे हैं और अलग-अलग इन चैलेंजेस से पार पाना एक बड़ी चुनौती बना हुआ है। अब जब नीट एग्जाम में धांधली की खबर है, मामला सुप्रीम कोर्ट में है और जो छात्र हैं बड़ी उम्मीद भरी निगाहों से देख रहे हैं। हैशटैग री नीट यानी कि नीट का जो एग्जाम है वो दोबारा होना चाहिए, ये मांग भी हो रही है।